पूरे वीडियो में पूरे वीडियो में समझाने वाला हूं बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि मैं यहां पर बता देता हूं 98 प्रतिशत 99 प्रतिशत लोग यह चीज गलत करते हैं गलत करते हैं सबसे पहला यार जब भी बैकलॉग है ना बैकलॉग क्या कुछ चीज आपका बच गया जिसे कंप्लीट करना है पहले जो प्रेजेंट में चल रहा है ना उसकी ट्रैक पकडने की कोशिश करो कि क्लास में जो आपको पढ़ाया जा रहा है क्या आप वो चीज कर पारे हो अब आप बोलोगे नहीं भाहिया क्लास में जो चीज पढ़ाई जा रही है ना उसके लिए पहले मेरे को कुछ प्री रिक्विजिट्स कर दें की तब ही ये वाला चापर समझ मा आएगा काफी बार ऐसे फस्ते हैं तो हम पहले उन चाप्टर को कवर करेंगे उन चाप्टर के रिकॉरड़ वीडियो ढूंग देंगे उन चाप्टर के नोंट्स वगैरा देखेंगे उसके बाद हम हमें जो प्रेजरेंट में साथ में, बैक्लोग में भी वो दो से तीन घंटे अपने दिन के दे रहे हैं कि यार पुराना बैक्लोग कवर हो जाए, प्लस उनका स्कूल हो जाता है पांस से छे घंटे का, जनाब सेल्फ स्टडी का हूँ ही, सेल्फ स्टडी होती नहीं, तो होगा क्या, एक ऐसा पॉइंट आएगा, जब शायद आपका बैक्लोग कवर हो भी जाएगा, और शायद आप लाइव में भी सारे नोट्स बना रहे हो, पर क्योंकि आपने रिवाइज नहीं किया, तीन महीने बाद आप जब आप पलट के उनी चाप्टरों को देखोगे, वो अजनभी लगेंगे, और तब आपका यही बैक्लोग, और बड़ा बैक्लोग बन जाएगा, क्या चीज समझ में आ रही है, बारवी में जितने भी बच्चे जाते हैं, और कॉंपेटिटिव एक्जाम का प्रिपेर कर रहे हैं, उनका इलेवन्थ का बैक्लोग होता है, मिजॉरिटी का, तो हमने का हम ये गलती नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि हम समिझदार विखती हैं, तो मैंने का, ओके, इधर इधर आते हैं, एक छोटी सी चीज है, जो कि मैं हमेशा वच्चों के साथ शेयर करता हूँ, हम हर दिम अपना टाइम टिबल बनाते हैं, यहां से हम कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, माल लो यह आपकी एक्सपेक्टेशन है, साथ बजे उठोंगा, फलाना दो गंटे पढ़ूँगा, फिर देट गंटे पढ़ूँगा, रियालिटी कुछ और होती है, माल लो रियालिटी में आप उठे ही 9 बजे, कहां 7 बजे पढ़ाई स्टार्ट करनी थी, कहां 9 बजे उठे, और 9 बज़े उठके breakfast वगेरा करने में एक गंटा लग गया और आप 10 बज़े से पढ़ना start करते हो आप क्या करते हो 10 बज़े से पढ़ना start करते हो तब बच्चे क्या करते हैं बच्चे सोचते हैं अच्छा, सबसे पहले physics पढ़नी थी, तो अब मैं क्या करूँगा, 10 से 12 physics पढ़ लेता हूँ, ये सबसे गलत चीज है, ये नहीं करनी, जब भी आपका कोई पीछे वाली चीज छूट जाती है, आप क्या करोगे, अच्छा, 10 बजे तक क्या क्या करना था, ये करना था, इसके क्या होता है, आपने जैसे 10 से 12 यहाँ पे, अगर आप physics पढ़ोगे न, ये 12 बजे खतमी नहीं होगी, क्योंकि आपने अपने अपना commitment तोड़ दिये, commitment तोड़ दिया, आप 10 से 12 वाला commitment भी तोड़ोगे, ये physics 10 से 12 नहीं, 10 से 1 तक चलेगी, फिर similarly अगली वाली चीज, 2 से 5 वजे तक चलेगी, और पुरे दिल का schedule हमारा ऐसे खराब हो जाता है, तो अगर कोई चीज छूटती है, तो उस चीज के काटा मार देंगे, और उससे आगे वाली चीज से start होगे, भाईया फिर इसका क्या करें, इसका क्या करें, अगर ये चीज करनी है आपको, तो तेज भ बढ़ेंगे, नहीं तो ये अब कल ही होगा, क्या ये चीज फिल आई, जब तक इस लेवल का commitment, dedication नहीं होगा खुद से, वो backlog बढ़ा होता होता जाएगा, आगे चलते हैं, वाह, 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 बहुत बढ़ी है, यहां पर मैंने कुछ cases लिए हैं, जो कि शायद आपकी problem से replicate करते हैं, और हमें अपने answers मिल जाएंगे, मैंने physics लिया है, आप chemistry maths में भी similar problems होती हैं, चलो, अब आज के दिनियार जैसे मैं alternating current पढ़ा रहा हूँ, अपनी live classes के अंदर बारवी वाले बच्चों को, तो ऐसे में काफी बार एक नया बच्चा भी आता है, जो बोलता है, भईया मैंने ये सारे chapter नहीं पढ़े, मैं इस वाले chapter तक कैसे पहुचू, backlog कैसे cover करू, मैं उसे सिर्फ एक चीज़ बोलता हूँ, कि जनाब ये chapter समझने के लिए पीछे वाले सारे आने चाहिए, सब dependent हैं दूसरे के उपर, तो क्या करो, ये मत पढ़ो अभी, पर 10 दिन बा पढ़ेंगे न, उन 10 दिन में कोशिश कर recorded lecture देख ले इन दो चाप्टरों के, भईया उसके बाद ये सारा तो बच गया, हाँ तो इनका बलिदान देंगे, तो इनको कब करेंगे, मैंने का, हम modern physics जल्दी खतम कर लेंगे, October, November, मैंने तक, उसके बाद ये तो चीन चार चाप पढ़ा रहा था अपनी क्लास में, तो उस दोरा लाइव क्या पढ़ाय जा रहा है, कपासिटर, बच्चे क्लास में जोयन कोते हैं, भईया हमें तो कुछ नहीं आता, क्या करें, मैं कहता था, अगर कपासिटर चाप्टर समझना है, तो पहले के दो तो करने ही पढ़ेंगे इसकी तरह छोड़ नहीं सकती, तो मैं क्या कहता था, इन दोनों चाप्टर को पढ़ो, पर सिर्फ मेरे नोट्स करो, और PYQs और किसी भी कोचिंग माटीरियल को करने की जुरूरत नहीं है, जब मैं नोट्स बोल रहा हूँ, मेरे नोट्स में ही 100 कोश्चन होते हैं, तो similarly ह हर एक के अपने कुछ होते हैं, क्या फील आ रही है, अगर आपके नोट्स में कुश्चन नहीं है, तो आपका जो भी study material है, उसके salt examples कर लो, चीज समझ मारी है, good, फिर similarly कुछ ऐसे बच्चे भी थे, आसे लगबग, 20-25 दिन पहले, कि भाईया, मैं magnetism पढ़ा रहा हूँ क्ल electro starts पढ़ ले, ठीक है, और वो भी मेरे सिर्फ notes से कर ले, PYQ एक बर रहने दे, और इस chapter पर जितनी जल्दी हो सके, दो से तीन दिन के live classes में jump मार, क्या चीज समझ मारी है, good, ठीक है, great, एक case 4 ले लेते हैं, case 4 कुछ इस प्रकार से है, यह यार सबसे मुश्किल मेरे को लगता है, क्योंकि 11 के जितने भी chapter है physics के, यह सारे dependent होते हैं, दूसरे के उपर, तो मैं एक बार NLM पढ़ा रहा था, live class में क्या चल रहा है, NLM, नया बच्चा आया, यह तीन chapter sketch के कवर मैंने का, NLM अगर समझना है न, तो मेरा सिर्फ vectors फड़ ले, kinematics और 2D motion हम छोड़ सकते हैं, भाईया, पर NLM में इनकी equation यूज होती है, मैंने का, kinematics की सिर्फ lecture number 1 देख के आजा, जहां पर हम basic equations वगरा सिखा देते, 2 गंटे की class, उसके बाद सीधा हम NLM के live में जंप कर, और यहां से backlog मत बनने दे, तो बच्चा क्या करता है, अच्छा ठीक है, इसमें मेरे 2 दिन लगेंगे, इसमें मेरे 2 भंटे लगेंगे, तीन दिन बाद वो live में मेरे को join कर लेता है, similarly आपके सबके teacher भी यार live पड़ा रहें, कहीं ना कहीं के जर्फ पड़ी रहे हो, तो backlog हम इसे cover कर सकते हैं, अब यहां पे कुछ pro tips हैं जो आपको ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखनी है, सबसे पहली बात, जब भी आपका backlog आता है, notes को यार जादा preference दो above आपका जो भी coaching institute का material है, अगर आपके teacher ने बढ़िया notes आपको दे रखे हैं, तो backlog में उसी को preference दो, live में सा तीन बार revise भी करो, right, क्योंकि तभी वो याद रहेगा, वरना दो महीने बाद क्या होगा, सारा backlog बन जाएगा, second, salt examples को ज़्यादा preference दो as compared to exercise, जब हम backlogs की बात कर रहे हैं तो, कि exercise तो यार कल को भी कर लेंगे, एक बार salt examples कर लेते हैं, जिसे chapter जल्दी से समझ में आ जाए, और जो present पढ़ाया जा रहे हैं, मैं उस पे jump मार सको, next, revision बहुत ज़रूरी है, जो भी आपने backlog में पढ़ा है, एक तो उसके hand notes बनाने बहुत ज़रूरी है, चाहे आपके teacher ने आपको notes प्रोवाइड कियोंगे, उसके बाद भी आप अपने hand notes ज़रूर बनाए, उनसे practice होती है, अगल को revise करोगे, उनसे जल्दी revision होगा, साथ में, जो आपने बना लिया है, उसे एक से दो दिन में है, और 15 से 30 मिनट की एक आँखों से revision ज़रूर मारो, वरना क्या होगा, एक महीने बाद, वही backlog जो आपने cover किया था, पराया सा लगेगा, क्यों पराया लगेगा, क्य हो सके, तो थोड़ा लिख के भी देखो, बीच बीच में, अब आपने से काफी बच्चे ऐसे भी होंगे, कि भाया, हमारा तो paper आ रहे है, और हम लगबख सारा chapter, सारे slivers से जा चुके है, पर कुछ है, जहां पर backlog है, कि वही किसी का mechanics week है, किसी का कुछ week है, तो उस particular case में कैस time oriented आप हो रहे हो, ठीक है, आपको तो number लेके आने paper में, तो आप क्या करो, एक ऐसा बंदू ढूंडो, ठीक है, जो कि वह chapter आपको जल्दी पढ़ा सके, ठीक है, कहीं से भी आपको जो भी live classes मिलती है, जहां की भी, उसके बाद secondum क्या करेंगे, secondum ऐसा कर सकते हैं, कि जनाब उनके कुछ notes वगरा मिल जाएं, जिसमें काफी सारी practice करा रही हो, third हम क्या करें, बजाए आप coaching institute में जाओ, सबसे पहले यार हम previous year questions निकालते हैं, क्योंकि सबसे अच्छा confidence तो इनी से आएगा, सबसे अच्छा confidence तो इनी से आएगा, तो आपकी किताब हैं, 41 year previous year book आती है, व उनोंने मेर को एक चीज बोली थी, जब मैं school के अंदर था, कि यार अमन, सब बच्चे अना, अपने बस उस किताबों को देख के डरते रहते हैं, और रहते रहते हैं, कि यार इतना सलिवस बचा हुआ है, अगर उस सलिवस को पकड़के एक कोने से निकालना स्टर्ट करोग एक चीज का और दियान रखें जब भी आप बैक लॉग कवर करें ज्यादा सेंटी नहीं होना है ज्यादा सेंटी मतलब ऐसा मत कर देना कि सेल्फ स्टड़ी डूब गई सेल्फ स्टड़ी को मिनिमम वह रूल आपको आए खोप याद हो लास्ट वेक्चिल में मनें बताया था अगर आप दिन में एक्स घंटे एक्स घंटे का डेटा क्रेंच करते हो तो एट लीस्ट आपको 1.5 एक्स की स्टड़ी करनी पड़ेगी सेल्फ स्टड़ी दिन में चार गंडे का ट्यूशन लेते हो तो भई 6 गंडे सेल्फ स्टड़ी करनी है दिन में अगर 5 गंडे का ट् विश्यस साइकल होती है यह एक विश्यस साइकल है मिजॉरिटी वच्चे इसके अंदर फसते हैं आपको नहीं फसना है आए खोप यहां पर हमें यार चीजे हैं समझ में आ रही हैं और एक चीज और बता देता हूं यार आप में से जितने भी वच्चे competitive exam की त्यारी कर रहे हैं आपको लग रहा होगा यार फलाना chapter मेरा छूट जाएगा मेरे नंबर कैसे आएंगे this competitive examination is not about completing the slavers yes it is about completing the slavers पर यह board exam नहीं है कि कोई छूट गई तब मेरे 99 या 98 प्रतिशत कैसे आएंगे it is about revisions it is about retention सारे बच्चे यार अपना slavers आकरी तक भाग दोड के आधा परदा पूरा ऐसे यूं कर करी लेते पर revision आपके जिस chapter के 5 से 6 revision नहीं हुए है जनाब वो आपको number लाके नहीं देगा यह fact है ठीक है तो इस चीज़ को ध्यान रखना है जो चीज present में पढ़ा रहे ह और बचे वे दिन की चीज़ पर ही ध्यान देंगे और मैंने क्या बताया आपका self-study जो time है वो at least 1.5x times होना चीए आपका jubitution time है उसका और उस किताब को लेके start कर दो पढ़ना ये चीज़ें खतम हो जाएंगी यही इस backlog वीडियो की summary थी आज का वीडियो समाप्त करते है तब तक के लिए see ya have a good day जहां भी पढ़ रहे हो यार दबा के फढ़ो और ऐसा पढ़ो कि यार ये एक दो साल मेरे को मिला है इसके बाद तो college चले जाओगे हमें क्या लगते है और 11 वी बार भी है बहुत tough time होता है हाले tight हो जाती है मैं भी UC में से गया था आपके बड़े काश मेंने पढ़ लिया होता है आप शायद आज से 6 साल बाद job कर रहे होगे और आपको feel आ रही होगी काश 11 वी बार भी में पढ़ लिया होता और फिर जब आप किसी 11 वी बार भी वाले बच्चों को देखोगे न तो आप उसे जाके बोलोगे यार पढ़ लियो बेला मत तो हमें वो व्यक्ति नहीं बनना है हम एना उखाडेंगे इसी के साथ आज का वीडियो समाफ करते हैं तब तक के लिए सीया have a good day bye bye take care